आज हम बनाएंगे kuttu Ke Atte Ki Mathri. तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक पाव कुट्टू का आटा। अब उसमें डालेंगे हम एक कप साबुत दाने का आटा। फिर स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें एक चम्मच घी या आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेंगे। फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे आटे की तरह गूंद लेंगे। देखिए अब ये आटे की तरह गूंद गया है। इसे पाँच दस मिनट ऐसे ही रहने देंगे। फिर इसमें से छोटी-छोटी लोइयां हमें बनानी है हमारी mathri के लिए। सारे आटे की आप छोटी-छोटी लोइयां बना लें। इस एक पाव आटे से आपकी कम से कम तीस से पचास mathri बन जाएंगी। तेल गरम करेंगे अब, तब तक हम mathri को बेलेंगे। अब एक लोई उठाएं, उसे आप घी में या सरसों के तेल में हल्का सा डिप करें और फिर बेलें। हमें इन मठरियों को ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है, मीडियम साइज़ का बेलना है। ये देखिए पहली mathri हमारी ये हमने बेल ली है। अब इसे अलग रख देंगे। सारी ऐसी हमें बेल ली है। सारी मठरियों को मैंने बेल लिया है। अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके हमारी मठरियों को तल लेंगे। जब तक mathri का दोनों साइड से सुनहरा रंग नहीं हो जाता तब तक हमें इसे फ्राई करना है। देखिए एक तरफ से वो सुनहरी रंग की हो गई है तो मैंने इसे पलट दिया है। बस अब हमारी पहली mathri तैयार हो चुकी है। अब ऐसी हम सारी मठरियों को फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए, मेरी सारी मठरियाँ तैयार हो चुकी हैं। ये बहुत ही क्रंची बनी है। आपको हम दिखा भी देते हैं और सुना भी देते हैं। देखिए, ये मैंने mathri को तोड़ा, आवाज़ आई आपको कोई? देखिए कितनी क्रंची बनी है। ये देखिए, इसकी आवाज़ से ही पता लग रहा है कितनी क्रंची बनी है ये। तो आप भी ऐसी mathri अपने घर पे बनाएं, भगवान को भोग लगाएं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को शेयर करिएगा। धन्यवाद।